हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्त आज हम लोग जा रहे हैं pgi घूमने। तो दोस्त हम लोग चल रहे हैं pgi घूमने के लिए, चलिए आपको घुमाता हूं। दोस्तों ये चक्रपानपुर चौक, महापंडित राहुल सांकृत्यायन स्मृति चौक, यही है पंडित राहुल सांकृत्यायन जिन्होंने अथातो घुमक्कड़ जिज्ञासा लिखा है। PGI hospital काफी बड़ा है और काफी दूरी में फैला हुआ है। ये दोस्त इसका मेन गेट राजकीय मेडिकल कॉलेज एवं super facility hospital Chakrapanpur Azamgarh, इसका ये मेन गेट और आगे से भी एक गेट है। यहाँ पर फर्स्ट में रैन बसेरा बनाया गया है लोग। और आगे दोस्त ये हॉस्पिटल है और बोला जाता है कि PGI hospital जो कि पूरे उत्तर प्रदेश में दो तीन ही PGI hospital है, एक लखनऊ में है और एक Azamgarh में और एक शायद गोरखपुर में है। दोस्त ये काफ़ी बड़ा है और यहाँ पर काफ़ी दूर दूर से लोग आते हैं दवा के लिए। तो दोस्तों ये PGI hospital काफ़ी बड़ा है। यहाँ पर दोस्त थोड़ा मेरे कान में प्रॉब्लम है, उसके लिए मैं दवा लेके आया हूँ। बाकी दोस्त आपको मैं बताना चाहूँगा कि Azamgarh से लगभग दस पंद्रह किलोमीटर चक्रपानपुर पड़ता है और यहीं पर जो कि चक्रपानपुर में ही ये PGI hospital है। ये है दोस्तों काउंटर, यहाँ पर जो कि रिसिप्ट बनती है। देख सकते हैं कितना विशाल है। दोस्तों जा रहे हैं हम दवा लेने के लिए, एक रुपया का पर्चा कटता है। सरकारी अस्पताल में ही एक फ़ायदा है कि एक रुपये का जो कि पर्चा कटता है। तो दोस्तों ये राजकीय मेडिकल कॉलेज एवं सुपर फैसिलिटी हॉस्पिटल, इसके अंदर यहाँ पर लाइन लगा हुआ है, काफ़ी लोग जो कि लाइन में लगे हुए हैं दवा के लिए। तो दोस्त देख सकते हैं कितना बड़ा है, आपको मैं दिखा दूँ। तो दोस्तों ये है PGI hospital, हमने दवा ले लिया है। लेकिन दोस्त मैं आपको बता दूं कि उत्तर प्रदेश के हॉस्पिटल में सबसे बड़ी दिक्कत क्या रहती है कि लोग जो है कि डॉक्टर लोग जो कि दवा लिखते हैं, लिखने के बाद दोस्त आधा दवा अंदर से मिलती है और आधा दवा बाहर से लेना पड़ता है। सबसे बड़ी दिक्कत है। इतना बड़ा हॉस्पिटल राजकीय मेडिकल कॉलेज एवं सुपर फैसिलिटी हॉस्पिटल है, सोचिए इतना बड़ा हॉस्पिटल जो कि पूरे उत्तर प्रदेश में दो तीन हॉस्पिटल है, फिर भी जो कि दवा जो कि लोगों ने बाहर से ही लिखा है, सोचिए। और दूसरी चीज़ दोस्त मैं आपको बता दूं कि जो चक्रपानपुर चौक पर पंडित राहुल सांकृत्यायन जी का जो मूर्ति बनी थी, उनकी जो स्टेच्यू था, पंडित राहुल सांकृत्यायन जी काफ़ी घुमक्कड़ी थे। वो काफ़ी देशों में और काफ़ी जगहों पर घूमे और उनका कहना था कि सैर कर दुनिया की गाफिल जिंदगानी फिर कहाँ, और जिंदगानी कर रही तो नौजवानी फिर कहाँ। तो दोस्त वो काफ़ी घुमक्कड़ी थे। उनका कहना था कि घूमने से ही आपको सारा नॉलेज हो सकता है। तो दोस्त आप जितना ज़्यादा घूमेंगे उतना ही ज़्यादा आपको नॉलेज होगा। बाकी दोस्त यहाँ से हमने दवा अब ले लिया है, अब बाहर जाएंगे मेडिकल पर से दवा लेंगे। लेने के बाद दोस्त अब हम घर की तरफ जाएंगे। बाकी दोस्त मैं आपको बता दूं कि काफ़ी दूर में फैला है और काफ़ी जगहों पर फैला हुआ है हॉस्पिटल, काफ़ी दूरी में है। यहाँ पर हर विभाग के आपको डॉक्टर मिलेंगी, जितनी प्रकार की आपको दवा चाहिए सब टाइप की दवा मिलेगी। यहाँ पर हर सुविधा उपलब्ध है क्योंकि ये सुपर फैसिलिटी हॉस्पिटल है, यहाँ पर सब कुछ आपको मिलेगा। बाकी दोस्त ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जय हिंद दोस्तों।